तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए MP abkari, mppssc, MP police, MP one रक्षक, जेल प्रहरी एवं अन्य सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण video है मध्य प्रदेश की जनगणना और उनसे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है, उन सभी फैक्टों को आज हम इनमें कवर करा देंगे। तो जनगणना से संबंधित एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा, कितना भी डीप प्रश्न पूछ ले, एक एक पॉइंट को हमने इस video में कवर किया है। ठीक है, अंतिम दस दिनों की तैयारी चल रही है आबकारी की, साथ ही साथ में अन्य कोई भी परीक्षा होगी उसके लिए ये video बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पाँच मिनट पाँच नंबर की ये video है, लेकिन आज थोड़ी सी बड़ी video होगी क्योंकि आज जो आपकी जनगणना है उसके फैक्ट बहुत ज़्यादा है, तो महत्वपूर्ण फैक्टों को हमने कवर किया है। चलिए शुरुआत करते हैं। video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं। देखिए पहला फैक्ट की बात करें अगर अपन, तो देखिए भारत की पहली जनगणना आपसे पूछा जाएगा, सिंपल सा प्रश्न है। अठारह सौ बहत्तर में भारत की पहली जनगणना हुई थी, ये तो अब तक पूछा जाता रहा है, लेकिन अब जो पूछा जाएगा पहली जाति आधारित जनगणना कब हुई थी भारत की, तो याद रखिएगा अठारह सौ इक्यासी में पहली जाति आधारित जनगणना हुई थी और फिर इसको बीच में बंद कर दिया, लेकिन वर्तमान में फिर से इसको चालू कर दिया गया है। और जो दो हज़ार ग्यारह वाली आपकी जनगणना है वो भी जाति आधारित ही जनगणना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के वर्तमान जनगणना निदेशक कौन है, बिल्कुल पूछा जाएगा क्योंकि आपका आबकारी का जो पेपर है वो अच्छे लेवल का आएगा। चार साढ़े चार सौ वैकेंसी है, तो समझ लीजिए उनको अगर लोगों को छांटना होगा तो अच्छे लेवल के प्रश्नों को रखेंगे। तो जनगणना से ही आपको अच्छे लेवल के प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि यही एक ऐसा टॉपिक है जिसमें कठिन से कठिन प्रश्न बनाए जा सकते हैं, डीप से डीप प्रश्न बनाए जा सकते हैं। तो मध्य प्रदेश के वर्तमान जनगणना निदेशक है सचिन सिन्हा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए तो अगला फैक्ट देखें तो महान विभाजक वर्ष किसे कहा जाता है, ये तो आपको पता है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है। महान विभाजक वर्ष यानी भारत की जनगणना का महान विभाजक वर्ष किसे कहा जाता है, तो उन्नीस सौ इक्कीस का जो वर्ष था, उन्नीस सौ इक्कीस की जो जनगणना थी उसे महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। ठीक है, अगला देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना क्रम में एमपी की कौन सी है पूछा जाएगा, तो एमपी की पंद्रहवीं जनगणना थी जो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना थी। ठीक है, यही डीप प्रश्न बनेंगे जो आपको परेशान करेंगे। जनगणना कार्य के लिए जनसंख्या अधिनियम कौन सा है पूछा जाएगा, तो जनगणना कार्य के लिए जनसंख्या अधिनियम जो उन्नीस सौ अड़तालीस है उसके आधार पर जो है जनगणना की जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए अगला है विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, सबको पता है ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है, लेकिन आपसे प्रश्न पूछा जाएगा मध्य प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखिएगा ग्यारह मई को मध्य प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण दिवस मनाया जाता है। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके और दूसरों के बीच में कॉम्पिटिशन क्रिएट करेंगे, यही ऐसे प्रश्न हैं जो आपको दूसरों से चार से पाँच नंबर ज़्यादा दिलाएंगे और आपका सिलेक्शन पक्का कराएंगे। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जब तक आपके एग्जाम चलेंगे, चाहे वो आबकारी हो चाहे वो आपका पटवारी हो, कोई भी एग्जाम हो, उन सब के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, देखिए मध्य प्रदेश की बाईस जिलों का लिंगानुपात देश के लिंगानुपात नौ सौ तैंतालीस से अधिक है। याद रखिएगा, पूछा जाएगा कि मध्य प्रदेश के कितने जिलों का लिंगानुपात देश के लिंगानुपात से अधिक है, तो याद रखिएगा बाईस ऐसे जिले हैं मध्य प्रदेश की जिनका लिंगानुपात देश के लिंगानुपात नौ सौ तैंतालीस से अधिक है। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। देखिए अगला फैक्ट देखें तो रीवा का लिंगानुपात जो है वो राज्य के लिंगानुपात 931 के बराबर है। आपको पता है मध्य प्रदेश का लिंगानुपात कितना है, 931। जो रीवा जिला है मध्य प्रदेश का, उसका लिंगानुपात एग्जैक्ट 931 है, जो कि राज्य के लिंगानुपात के बराबर है। ये प्रश्न पूछा जाएगा। पश्चिमी निमाड़ का जो लिंगानुपात है वो देश के लिंगानुपात के बराबर है। याद रखिएगा दोनों प्रश्न महत्वपूर्ण है। पश्चिमी जो निमाड़ है उसका लिंगानुपात 943 है, जो कि देश के लिंगानुपात के बराबर है, और रीवा का जो लिंगानुपात है 931 है, जो कि मध्य प्रदेश के लिंगानुपात के बराबर है। भिंड जिले का जो जनघनत्व है वो 382 है, जो देश के जनघनत्व के बराबर है। यानी अपना जो देश का, भारत का जो जनघनत्व है वो भी 382 है और भिंड जिले का जनघनत्व भी 382 है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जनघनत्व समझते हैं ना, एक वर्ग किलोमीटर के अंदर कितने लोग रहते हैं। देखिए सर्वाधिक लिंगानुपात किसका है, तो बालाघाट जिले का सर्वाधिक है 1021, और न्यूनतम लिंगानुपात किसका है, तो भिंड जिले का है 837। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। देखिए प्रदेश का शिशु लिंगानुपात कितना है, तो प्रदेश का शिशु लिंगानुपात पूछा जाता रहा है, पिछले कुछ वर्षों से ट्रेंड में रहा है, तो 918 जो है वो प्रदेश का शिशु लिंगानुपात है दो, 2011 की जनगणना के अनुसार। साथ ही साथ में एक जानकारी आपको और दे दें, जिन लोगों का भी आबकारी का पेपर है वो लोग क्या करेंगे, इस वीडियो को लास्ट में एक नंबर दिया है व्हाट्सएप नंबर, वो जैसे ही आप एग्जाम देकर के बाहर निकलेंगे तो आपको जितने भी प्रश्न याद हो आप उस व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत टाइप करके सेंड कर देंगे। ठीक है ना, सेव कर लीजिएगा। वो success junction जो स्टूडियो है उसका जो पर्सनल नंबर है उस पर केवल व्हाट्सएप ही होगा, कॉल उस पर नहीं रिसीव होंगे, कॉल आप करते रहेंगे रिसीव नहीं होंगे। ठीक है, केवल व्हाट्सएप नंबर है वो, उस पर अपने अपने प्रश्न तुरंत शेयर कर देंगे, जिससे कि किस लेवल के प्रश्न आ रहे हैं और आपके पुलिस में किस लेवल के प्रश्न आएंगे, आपके पटवारी में किस लेवल के प्रश्न आएंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इस इन प्रश्नों के मतलब अगर आप भेज देंगे इन प्रश्नों के हिसाब से आगे के जो भी एग्जाम है उनका लेवल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको भी मदद मिलेगी आगे के एग्जाम में और आपके भाई बहनों को भी मदद मिलेगी जो आगे एग्जाम देना चाहते हैं। तो जरूर से जरूर ये करेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताएंगे कि आपका एग्जाम कब और कहाँ पर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो लोग अपना अपना मतलब प्रश्न भेजेंगे वो नाम भी लिखेंगे अपना, जिससे कि अगले दिन वीडियो में जब उसका पेपर एनालिसिस किया जाए तो उनका नाम, नाम बताया जा सके भाई इनके सहयोग से ये प्रश्न आए हैं। ठीक है ना, नाम जरूर लिखेंगे। चलिए, सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात अलीराजपुर का है जो कि 978 है, न्यूनतम मुरैना का है जो कि 829 है। आगे बढ़ते हैं, देखिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो इंदौर सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। न्यूनतम की बात करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, निवाड़ी ऑब्लिक हरदा, हमने दोनों लिखा है। अगर आपसे पूछा जाता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या कहाँ पर है तो आप हरदा लगाएंगे अगर ऑप्शन में हरदा है, और अगर ऑप्शन में हरदा नहीं निवाड़ी है तो आप निवाड़ी लगाएंगे। ठीक है, और नॉर्मल भी पूछते हैं और निवाड़ी ऑप्शन में रहता हरदा नहीं रहता तो आपको निवाड़ी ही लगाना है। चलिए, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा है, कोई चेंज नहीं है, लेकिन सबसे छोटे जिले में चेंज हो गया है दतिया या फिर निवाड़ी। वही 2011 की जनगणना पूछें, दतिया ऑप्शन में है तो दतिया लगाएंगे, नहीं है तो निवाड़ी लगाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोनों ऑप्शन में एक साथ कभी नहीं दिए जाएंगे। एमपी का जनघनत्व 236 है, जबकि सर्वाधिक जनघनत्व कहाँ का है, तो भोपाल का है 855, और न्यूनतम जनघनत्व कहाँ का है, तो डिंडोरी का है 94। याद रखिएगा एमपी का 236 सबसे ज़्यादा, भोपाल 855, सबसे कम डिंडोरी 94। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं और अगला फैक्ट कवर करते हैं। देखिए सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ की है, तो क्रम में देख लीजिए, आपसे पूछा जाता है कि इन, इस क्रम में किसकी सबसे ज़्यादा है, या आपको इंदौर गायब कर देंगे, जबलपुर, सागर, भोपाल दे देंगे, बताएंगे बताइए किसकी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, कुछ भी पूछ सकते हैं। तो क्रम चार जिलों का आपको याद रखना है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या इंदौर में है, फिर जबलपुर में है, फिर सागर में है, फिर भोपाल में है, ठीक है। वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, आप क्यों भूल जाते हैं। न्यूनतम जनसंख्या की बात करें तो न्यूनतम की बात करें, निवाड़ी है, आगरमालवा है, हरदा है, उमरिया है, ठीक है, चारों आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं। देखिए सर्वाधिक क्षेत्रफल किसका है, तो छिंदवाड़ा है, सागर है, शिवपुरी, बैतूल, ये चार ऐसे जिले हैं जिनका क्रम में क्षेत्रफल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला फैक्ट कवर करते हैं। देखिए अगर आप एग्जाम देने बैठे हैं तो पाँच मिनट के अंदर पूरा रिवाइज कर सकते हैं। टू एक्स की स्पीड पर चला लीजिए, अगर आप एग्जाम सेंटर के बाहर बैठे हैं रिवाइज हो जाएगा, हो सकता है इसमें से ही दो तीन प्रश्न फंस जाए, काम बन जाए आपका, ठीक है ना। चलिए न्यूनतम क्षेत्रफल निवाड़ी, भोपाल, आगर मालवा, दतिया, ठीक है, चारों जिलों को याद रखेंगे क्रम में। चलिए सर्वाधिक लिंगानुपात बालाघाट, अलीराजपुर, मंडला, डिडोरी, बालाघाट, अलीराजपुर, मंडला, डिडोली, डिडोरी जो है वो सर्वाधिक लिंगानुपात है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर लिंगानुपात है, ठीक है। चलिए न्यूनतम लिंगानुपात भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, ये आपका जो उत्तर साइड वाला जो है मध्य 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 प्रदेश जो है वहाँ पर सबसे कम लिंगानुपात है, न्यूनतम लिंगानुपात है भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, अगला फैक्ट कवर कवर कर लेते हैं। देखिए तो अगला फैक्ट है मध्य प्रदेश के चार जिलों का लिंगानुपात एक हज़ार से ऊपर है, याद रखना है, पूछा जाएगा मध्य प्रदेश के चार ऐसे जिले हैं जिनका लिंगानुपात एक हज़ार से ऊपर है, ठीक है ना। तो अच्छी बात रहती है कि लिंगानुपात ज़्यादा रहता है तो बहुत अच्छी बात रहती है, ठीक है। वो चार जिले कौन से हैं जो हमने अभी आपको बताया था कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाले, वो चारों जिलों के जो लिंगानुपात है वो एक हज़ार से ऊपर है, ठीक है। चलिए सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले कौन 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 से हैं क्रम में, तो भोपाल है, इंदौर है, जबलपुर है, ग्वालियर है। भोपाल का पता है आठ सौ पचपन है सबसे ज़्यादा, ठीक है। चलिए न्यूनतम जनघनत्व किसका है, तो डिंडोरी है, शिवपुरी है, पन्ना है, बैतूल है। डिंडोरी का चौरानवे है, हमने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, थोड़ा सा जल्दी जल्दी चल रहे हैं क्योंकि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आपको जानकारी देना ये हमारा लक्ष्य रहता है, ठीक है ना। चलिए मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है, तो उनहत्तर पॉइंट बत्तीस, उनहत्तर पॉइंट तीन दो परसेंट मध्य प्रदेश की साक्षरता दर है। साक्षरता दर से और कौन कौन से प्रश्न बनेंगे देख लीजिए। पुरुष साक्षरता दर है सेवेंटी एट पॉइंट सेवन थ्री यानी अठहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत पुरुष साक्षर हैं और महिला है उनसठ दशमलव दो जीरो प्रतिशत महिला साक्षर है, ठीक है। ये सारे फैक्ट हैं, आपको याद रखना है, ठीक है ना। और वीडियो को लाइक करते हुए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए चलना, हाँ भाई ये वीडियो हमको बहुत अच्छी लग रही है, ये सीरीज ऐसे ही कंटिन्यू रखी है, हमारे पटवारी में भी काम आएगी, हमारे mppssc में भी काम आएगी, ठीक है, पुलिस के एग्जाम में भी ये काम आने वाली है। सर्वाधिक साक्षर जिले कौन कौन से हैं देखिए, तो जबलपुर है, फिर इंदौर है, फिर भो, भोपाल है, फिर बालाघाट है। ये चार ऐसे जिले हैं जो सर्वाधिक साक्षर हैं। सबसे ज़्यादा जबलपुर है, इंदौर को मत लगाइएगा, बहुत बार कंफ्यूजन हो जाता है कि इंदौर में mppssc की तैयारी होती है भाई, बहुत ज़्यादा वहाँ पर साक्षरता होगी, लेकिन याद रखिएगा जबलपुर सबसे ज़्यादा साक्षर है, फिर इंदौर है, फिर भोपाल है, फिर बालाघाट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। न्यूनतम साक्षरता वाले जिले कौन कौन से हैं? तो अलीराजपुर पहले स्थान पर है, फिर झाबुआ, फिर बड़वानी है, फिर श्योपुर है। और श्योपुर को तो आपको जरूर याद रखना है, क्रम में चौथा है, क्यों? क्योंकि श्योपुर में आपको पता है अभी चीता वगैरह लाए गए हैं, तो श्योपुर से रिलेटेड जितने भी प्रश्न हो बिल्कुल याद कर लीजिएगा। श्योपुर में जो आपका अभ्यारण्य है उसके बारे में तो बिल्कुल खोद खोद कर पढ़ लीजिए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनेगा, ठीक है ना, अगर कठिन प्रश्न बनाएंगे तो। चलिए, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर कहाँ पर है? तो इंदौर, झाबुआ, भोपाल में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर है। याद रखिएगा, सर्वाधिक जनसंख्या नहीं, जनसंख्या वृद्धि दर, यानी कि 2001 से 2011 के बीच में कितनी दर से जो है जनसंख्या बढ़ी है, वो सबसे ज़्यादा इंदौर में बढ़ी है, फिर झाबुआ में, फिर भोपाल में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यूनतम, न्यूनतम जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो कहाँ पर है? तो अनूपपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, यहाँ पर 2001 से 2011 के बीच में कम जनसंख्या बढ़ी है, सबसे कम कहाँ पर? अनूपपुर में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए तो सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशत वाले जिले कौन कौन से हैं, यानी कि प्रतिशत में सबसे ज़्यादा नगरीकरण कहाँ पर है? तो पहले पर भोपाल है, फिर इंदौर है, फिर ग्वालियर है, फिर जबलपुर है। नगरीकरण प्रतिशत में यानी कि जो जन जो जितना क्षेत्रफल है उसमें सबसे ज़्यादा नगरीकरण कहाँ पर है? तो वो आपका भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। न्यूनतम नगरीकरण प्रतिशत वाले जिले कौन कौन से हैं? तो डिंडोरी है, अलीराजपुर है और सीधी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जाति कहाँ पर है? अब जाति वाला आपका आ गया, यहाँ जाति भी पूछी जाती है। सर्वाधिक अनुसूचित जाति कहाँ पर है, यानी इसे हम एससी कहते हैं शायद, तो एससी कहाँ पर है सबसे ज़्यादा? तो इंदौर, उज्जैन, सागर, मुरैना सर्वाधिक अनुसूचित जाति है, क्रम में इंदौर, उज्जैन, सागर, मुरैना। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए अगला फैक्ट, अगला फैक्ट है आपका न्यूनतम अनुसूचित जाति कहाँ पर है? तो झाबुआ, अलीराजपुर, डिंडोरी। एससी यहाँ पर कम है, झाबुआ, अलीराजपुर, डिंडोरी, ठीक है। चलिए सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत की बात करें, यानी कि सबसे ज़्यादा एससी प्रतिशत में कहाँ पर है? तो उज्जैन, दतिया, टीकमगढ़, ठीक है। न्यूनतम की बात करते हैं, न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत में कहाँ पर है? तो झाबुआ, अलीराजपुर, मंडला, झाबुआ, अलीराजपुर, मंडला, ये तीनों आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं और अगला फैक्ट कवर करते हैं। देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति कहाँ पर है? तो धार, बड़वानी, झाबुआ, धार, बड़वानी, झाबुआ में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है, ठीक है। चलिए न्यूनतम अनुसूचित जनजाति कहाँ पर है? तो याद रखिएगा भिंड, दतिया, मुरैना, यहाँ पर एसटी सबसे कम है। न्यूनतम अनुसूचित जनजाति भिंड, दतिया, मुरैना। अब इनका प्रतिशत नहीं पूछा जाता, एससी का पूछ सकते हैं पर एसटी का प्रतिशत नहीं पूछते, तो हम कवर भी नहीं करेंगे, ठीक है। अब क्या है, धार्मिक जनगणना हुई है और ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, एड मतलब बिल्कुल ऐसे पूछा जा सकता है कि क्रम में लगाकर बताइए कि सबसे ज़्यादा मतलब कौन है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, बौद्ध है, कौन है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा हिंदू है, फिर मुस्लिम है, फिर ईसाई है, फिर सिख है, फिर बौद्ध है, फिर जैन है। याद रखिएगा आपको कंफ्यूजन बौद्ध और जैन में होगा, क्योंकि जैन आप लोग ज़्यादा सुना है, सुनते हैं कि ज़्यादा लोग जैन हैं, लेकिन याद रखिएगा जैन बौद्ध से कम है, बौद्ध ज़्यादा है, जैन कम है, ठीक है। इन दोनों में कंफ्यूजन होगा, याद रखिएगा बौद्ध ज़्यादा है, जैन कम है, ठीक है। और पूछा जाएगा क्योंकि जैन को अभी हाल ही में जो है ओबीसी में शायद उनको शामिल किया है, तो ये आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, ये दोनों मतलब बौद्ध और जैन में कंपेरिजन कराया जा सकता है, ठीक है। वीडियो को लाइक मेरे भाई जरूर कर देना, ठीक है। जो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा सर मेरा पेपर यहाँ पर है, इस दिन है, तो उनका नाम अगली वाली वीडियो में हम लेंगे, ठीक है। चलिए अब एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे दें, ठीक है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे सबसे पहली बात, ठीक है। जिनने लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक कर देंगे, सबसे पहली बात आपको याद रखना है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर देंगे। उसके बाद में जो है, अरे क्या कर रहा है भाई, चलो कोई बात नहीं, ब्रश काम नहीं कर रहा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए success junction हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर आपको हर जो भी पीडीएफ वगैरह है वो यहाँ पर मिल जाया करेगी। एक success junction live करके भी हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लेंगे। तो जो भी आप खुद वहाँ पर अपना चैट वगैरह कर सकते हैं, भाई ऐसा प्रश्न आया था, ये प्रश्न आया था, आप वहाँ पर ज्वाइन करके चैट वगैरह अपना कर सकते हैं आपस में, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, कॉल नंबर नहीं है, याद रखिएगा, व्हाट्सएप नंबर है seven six nine seven six one one five one seven. यहाँ पर आप अपने प्रश्न अपने नाम के साथ में सेंड कर देंगे, ठीक है। व्हाट्सएप अकाउंट अभी हम बना रहे हैं, बिजनेस व्हाट्सएप अकाउंट है। यहाँ पर अपने प्रश्न अपने नाम और अपनी शिफ्ट के साथ में यहाँ पर सेंड कर देंगे, जिससे कि आपको आगे जो भी एग्जाम आने वाले हैं उन सब एग्जाम में आपको मदद मिल सके। जितने भी आपको प्रश्न याद रहे, मतलब शिफ्ट से बाहर निकलते जितने भी आपको प्रश्न याद रहे वो सारे प्रश्न आप यहाँ पर तुरंत लिख देंगे बाहर निकल करके, ठीक है। तो ऐसे सब लोग लिखेंगे तो एक हमको हमारे पास प्रश्नों का जखीरा बन जाएगा कि कितने प्रश्न आए हैं। फिर हम आपको उसके आधार पर बताएंगे कि पटवारी में कौन से महत्वपूर्ण है और आपके पुलिस में कौन से महत्वपूर्ण है, mppssc में कौन से महत्वपूर्ण है। और डेली एनालिसिस इसी चैनल पर आपको मिलेगा आबकारी एग्जाम का, ठीक है। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।